नमस्कार। बुजुर्ग अतीत में जीते हैं, पुरानी यादों में जीते हैं, इसलिए परेशान रहते हैं। युवा भविष्य की सोच में जीता है, इसलिए परेशान रहता है। लेकिन एक बच्चा वो वर्तमान में जीता है और इसीलिए वो खुश रहता है, प्रसन्न रहता है। तो हमें भी अपने अंदर के उस बच्चे को जिंदा रखना है। वो बच्चा सही मायने में सही सोच रखता है, वर्तमान में जीना सिखाता है। तो ज्योतिष गुरु भी हमें बताते हैं कि हमें सबसे पहले अपने वर्तमान को सुधारना है। अगर वर्तमान यानी आज सुधार लिया तो कल आपका होगा। ज्योतिष गुरु, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
जी नमस्कार।
तो ज्योतिष गुरु का हर रोज का साथ भी हमें यही सिखाता है कि हमें सबसे पहले अपने वर्तमान पर नजर डालनी है, अपने आज पर, अपने अभी पर, यानी जो वक्त आपके सामने है उस पर आपको नजर डालनी है। उसको अगर आपने समझ लिया, ढंग से जी लिया, तो कल आपका अपना जरूर होगा। तो फिलहाल आपके आज को यानी अट्ठाईस दिसंबर के दिन को एक बेहतरीन दिन बनाने की कोशिश करते हैं ज्योतिष गुरु के गाइडेंस के जरिए। और मेष और वृषभ, सबसे पहले आप हो जाइए तैयार।
मेष राशि वालों का एक आशावादी नजरिया बन रहा है जीवन में, जो आपकी क्षमताओं को सही दिशा में लगाएगा। आपकी मेहनत जरूर रंग लाएगी, ऐसा ही कहते हैं Aapke Taare. बस अपने हालात को एक सेटिस्फैक्शन की नजर से देखना सीख लीजिए। क्या करना चाहिए समय में? तकदीर आपके साथ है, लेकिन आपको भी कुछ एक्स्ट्रा करने की जरूरत है। उसमें सबसे बड़ी बात यह है कि अपने पैसे को प्लान करके चलाएं, ना तो उधार लें और ना उधार दें, जो है उसी में संतोष कर लें। क्या ना करें इस समय में, किसी प्यार के रिश्ते में गलतियां ढूंढने की कोशिश बिल्कुल ना करें। छोटी छोटी बातों को इतना तूल ना दें कि वो एक विकराल रूप धारण कर लें। अपने आसपास के लोगों में अच्छाई ढूंढने की भी कोशिश करनी होगी। वृषभ राशि वालों के लिए हालात कुछ ऐसे हैं कि कामकाज में तरक्की मिल सकती है, लेकिन आपकी उम्मीदें कुछ ज्यादा हैं और आप कुछ बड़ा लाभ चाह रहे हैं, शायद उसके लिए इंतजार करना पड़ सकता है। क्या करना चाहिए इस समय में? अपने पैसे को लोगों के लिए इस्तेमाल करना सीखें। ऐसा करने से अपनों के चेहरे पर जो खुशी आएगी उसी से असली सुख मिलेगा। किसी प्यार के रिश्ते में जो भी कमियां हैं उन्हें भी समझने की जरूरत पड़ेगी। क्या ना करें इस समय में, घर परिवार में अपनों की भावनाओं पे शक बिल्कुल ना करें। ऐसा करते हुए अपने घर परिवार के सुख और सुकून को भी कम ना होने दें। अपनी मानसिकता में किसी भी तरह की नेगेटिविटी बिल्कुल ना आने दें।
वाकई नेगेटिविटी से बुरी चीज कोई होती भी नहीं है। नकारात्मकता किस तरह से हमें अफेक्ट करती है ये हमें समझना चाहिए। तो मस्त रहिए साहब, जिंदगी में ऐसा कुछ नहीं है कि आप उस बोझ के तले खुद को नकारात्मक बना लें। मस्त रहिए, जिंदगी आपको मस्त रखेगी। सवाल लेते हैं ज्योतिष गुरु। सवाल हमारे सामने आता है कविता सैनी का। उनतीस बारह उन्नीस सौ चौरानवे, सात बजकर दस मिनट रात में इनका जन्म हुआ है। टांडा उरमार, पंजाब। अच्छा, गवर्नमेंट जॉब हालांकि इन्होंने पूछा है, लेकिन एक अच्छी जॉब इन्हें चाहिए जिसके लिए पूरी कोशिश भी इनकी तरफ से हो रही है, लेकिन बात नहीं बन रही है। कब तक मिलेगी एक अच्छी नौकरी?
कविता, आपकी कुंडली है जी कर्क लगन की और वृश्चिक राशि की। आपकी महादशा चल रही है बुध की और अंतर्दशा चल रही है शुक्र की सितंबर दो हज़ार उन्नीस तक। बहुत कोशिशों के बाद आपने कहा जॉब नहीं लग पा रही, लेकिन अब वो समय खत्म हो रहा है। अब बहुत जल्द आपकी जॉब लगने वाली है और आप ये समझ जिससे आपके आत्मविश्वास में और इजाफा होगा। यही चीज़ देखिए ज़िंदगी में काम करती है। अगर आपका फोकस बढ़ जाए, आपका सेल्फ कॉन्फिडेंस बढ़ जाए, तो सारी चीज़ें फिर अच्छी लगनी शुरू हो जाएंगी, काम में मेहनत भी उभर के आ जाएगी। और अगर मैं दूर तक आपकी कुंडली को देखूं तो दो हज़ार बाईस में आप पूरी तरह से सेटल हो जाएंगी।
तो मई से सितंबर दो हज़ार सत्रह, ये समय नोट कर लीजिए, एक अच्छा समय आपका इंतजार कर रहा है। तैयारी अभी से शुरू कर दीजिए। मिथुन और कर्क राशि की बात कर लेते हैं। तो मिथुन और कर्क अट्ठाईस दिसंबर बुधवार का दिन है। इस दिन को समझिए सबसे पहले अपने राशिफल में और उसके बाद इसे प्लान कीजिए, क्या करें क्या ना करें की मदद से।
मिथुन राशि वालों की आर्थिक स्थिति में इजाफा हो रहा है, इसी से घर परिवार का सुख और सुकून भी बना रहेगा। खुद अपनी सोच को इस रूप से ढाल लें कि आपको अपनों से जुड़कर अच्छा लगे। क्या करना चाहिए इस समय में? घर परिवार का सुख अपनों के लिए कुछ करने में है और आपको वो मौका मिला हुआ है कि आप अपनी अच्छाई का परिचय दे सकें। अपनी मेहनत से बहुत कुछ किया जा सकता है। धन लाभ की जो भी संभावनाएं हैं उनसे जुड़े रहें, जरूर फायदा होगा। क्या ना करें इस समय में, आपके अंदर बहुत सारी योग्यता है, उस पर शक बिल्कुल ना करें। ऐसा ना सोचते रहें कि ये करने से क्या होगा या वो करने से क्या होगा। जो भी कर रहे हैं उसी में संतोष पैदा करना होगा। कर्क राशि वालों के लिए हालात कुछ ऐसे हैं कि पूरी बात को समझ लेना जरूरी है, चाहे वो कामकाज या कारोबार की बात हो या सेहत की। अनजाने रास्ते पर चलना मुश्किल तो होता ही है, इसलिए छानबीन करना ज्यादा जरूरी है। क्या करना चाहिए इस समय में? अपने मन के भटकाव को दूर करना होगा, तभी इस समय की अच्छाई समझ पाएंगे आप। थोड़ी सी रेगुलरिटी बनाने से आपकी मेहनत में और निखार आ जाएगा। अगर आपके सीनियर्स आपसे खुश नहीं हैं तो उनकी गलती ना निकालें, अपनी कमियों को दूर करने की कोशिश कर लें। क्या ना करें इस समय में, किसी को भी नाराज करना ठीक नहीं है। किसी से भी कोई ऐसी बात ना करें जिसका कोई और मतलब निकाला जा सके। गलतियों भरा समय है, इसलिए अपनी ओर से कोई गलती बिल्कुल ना करें।
तो अब तो कोई गुंजाइश बचती नहीं है गलती करने की, क्योंकि ये समय कैसा है आपको बताया जा चुका है। गलतियों से बचिए, समय सब कुछ सही करेगा। आगे बढ़ते हैं और अब बात होगी सिंह और कन्या की। तो आइए देखते हैं क्या दिख रहा है आपके राशिफल में और फिर ज्योतिष गुरु आपको क्या बताने जा रहे हैं।
सिंह राशि वालों के लिए घर परिवार में हालात सुखद हैं, लेकिन आपको उस सुख को देखना होगा और समझना होगा। अपनों से जुड़ा हुआ एक आशीर्वाद भी है आपके लिए जो आपकी बहुत मदद करेगा। क्या करना चाहिए इस समय में? आर्थिक दृष्टिकोण से हालात मददगार है। अचानक धन लाभ की भी संभावना है। अपने प्रयास इस रूप से करें कि आपकी मेहनत पूरा काम कर सके। अपनी अच्छाई को अपनों के साथ जोड़ देने से ही फायदा होगा। क्या ना करें इस समय में? रिश्तों को ना तो लाभ की दृष्टि से देखें और ना ही हानि की दृष्टि से। रिश्तों को अपनेपन के चश्मे से देखने की कोशिश करनी होगी। रिश्तों में किसी भी तरह का अलगाव बिल्कुल ना पैदा करें। कन्या राशि वालों के लिए घर परिवार में सुख है, लेकिन आपको वो सुख नजर ही नहीं आ रहा। मन कुछ परेशान सा है क्योंकि हर चीज आपको अड़चन के रूप में नजर आ रही है। बार बार अपने मन को ऐसे विचारों से जोड़ना भी ठीक नहीं है। क्या करना चाहिए इस समय में? घर परिवार में सुख और सुकून बनाए रखना होगा। हर दिन चमत्कार नहीं हुआ करते। जो जैसा चल रहा है उसी में भलाई है। जिंदगी का तालमेल बना रहे तो बहुत बड़ा आशीर्वाद है। क्या ना करें इस समय में? रिश्तों को पैसे से प्रभावित करने की कोशिश बिल्कुल ना करें। कोई भी ऐसी गलतफहमी ना पैदा होने दें जिससे रिश्तों में दूरियां बढ़ जाएं। अपनी इच्छाओं को बहुत बढ़ा लेना भी ठीक नहीं है।
तो इच्छाओं का दायरा भी उतना बढ़ाया जाए जितना मुमकिन हो, जितना प्रैक्टिकल हो। इस बात को जितना जल्दी इंसान समझ ले वो उतना सुखी रहता है। आगे सवाल है और सवाल ज्योतिष गुरु आ रहा है ज्योति सखाराम अखाड़े का। डेट ऑफ बर्थ इक्कीस छह उन्नीस सौ चौरानवे, दो बजे ए एम इनका जन्म हुआ है अंबावली देवरुख रत्नागिरी में। सवाल इनका है नौकरी से जुड़ा हुआ, नौकरी कब तक इनको मिलेगी और शादी का योग कब तक है?
ज्योति, आपकी कुंडली है जी मेष लगन की और तुला राशि की। आपकी महादशा चल रही है शनि की और अंतर्दशा चल रही है बृहस्पति की फरवरी दो हज़ार अठारह तक, और उसके बाद आपको बुध की महादशा मिलेगी अगले सत्रह वर्ष के लिए। आने वाले तीन महीने में आपकी जॉब लग सकती है। सुंदर समय है, इसका पूरा फायदा उठा लीजिए और अब से दो साल के बाद आपकी तरक्की भी हो सकती है। तो बहुत सारी चीजें चीजें जो हैं वो आपके हित में बनती चली जा रही हैं आपके कैरियर को लेके। शादी में जल्दी ना करें, शादी में थोड़ा इंतजार कर लेना बेहतर है। अब से साढ़े चार साल के बाद यानी मई जून दो हज़ार इक्कीस के आसपास आपकी शादी हो सकती है।
देखिए, अगले तीन महीने में आपकी लग रही है नौकरी, और रही बात शादी की तो फिलहाल उस ख्याल को ही दिमाग से निकाल दीजिए कुछ वक्त के लिए, क्योंकि शायद ये वक्त आपको नौकरी में मजबूत होने के लिए तैयार कर रहा है, आपसे कह रहा है शादी साढ़े चार साल बाद, अभी सिर्फ और सिर्फ अपनी नौकरी, अपने करियर पर आप फोकस कीजिए ताकि उस अगली जिंदगी के लिए आप बेहतर ढंग से तैयार हो पाए। तुला और वृश्चिक राशि, तैयारी ही सब कुछ होती है। अगर हम तैयार हैं वक्त के लिए तो वक्त को हम ढंग से जी पाते हैं, और जब वक्त को ढंग से जी पाते हैं तो उस वक्त से सही फायदा उठाकर सही काम हम कर पाते हैं। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले वक्त को समझना है और फिर उसे जीने की तैयारी करनी है टिप्स की मदद से।
तुला राशि वालों के लिए किसी प्यार के रिश्ते में बहुत सारी अच्छाई बनती चली जा रही है। कई तरह के ऐसे सुखद हालात हैं जो आपको जिंदगी में कुछ अच्छा करने के लिए प्रेरित भी कर रहे हैं। इसमें आपकी मेहनत भी शामिल हो जानी चाहिए। क्या करना चाहिए इस समय में? पैसे की स्थिति को बढ़ाने के लिए बहुत सारी मेहनत करनी होगी, लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि खुद पर भरोसा रखना होगा, तभी जाकर बात बनेगी। क्या ना करें इस समय में? किसी प्यार के रिश्ते में या अपने कामकाज में अपनी इच्छाओं को इतना ना बढ़ा लें कि वो तकलीफ देना शुरू कर दें। खासकर रिश्तों के प्रति अपनी प्राथमिकताओं को समझें। रिश्तों में अपने विचारों को बदलने से पहले एक बार फिर सोच लें। आने वाले चार बृहस्पतिवार को किसी भी पूजा स्थल पर जाने से लाभ जरूर होगा। वृश्चिक राशि वालों का घर परिवार की ओर फोकस बढ़ेगा तो आपकी सेटिस्फेक्शन भी बढ़ेगी। अपनों के लिए कुछ अच्छा करने का समय है। विश्वास कीजिए, लोगों का दिल जीतना आसान है। क्या करना चाहिए इस समय में? आपके लाभ की स्थिति आपकी मेहनत से और आपके प्रदर्शन से जुड़ी हुई है। अपने ज्ञान को इतना बढ़ा लें कि लोगों को आपसे जुड़ना अच्छा लगे। ऐसे सुखद हालात बने हुए हैं आपके लिए जिनका फायदा आपको उठा लेना चाहिए। क्या ना करें इस समय में? काम काज को सिर्फ लाभ की नजर से ना देखें, बल्कि काम को इस वजह से देखें कि आपको कितनी खुशी मिल रही है। ऐसा करने से आपकी मेहनत में चार चांद लग जाएंगे। इस बात को भी कम ना समझें।
और ये बहुत खूबसूरत बात भी है कि इससे ये फायदा होगा तो ये कर लेते हैं। एक मिनट के लिए आप ये सोचिए कि सच्ची खुशी आपको किस काम में मिलने वाली है। अगर आपने उस बात को समझ लिया और वो किया तो वो जो खुशी है पूरी जिंदगी आपका साथ देगी। आगे धनु और मकर राशि, हम हर रोज की तरह आपका साथ देने के लिए मौजूद हैं। आपको बताएंगे आपका राशिफल और उसके बाद क्या करें जिससे आने वाले पल एक खूबसूरत भविष्य को लेकर आए।
धनु राशि वालों के लिए कुछ बदलते हुए हालात बहुत सुखद बन रहे हैं, जिससे आपकी मेहनत और बढ़ जाएगी। रिश्तों के प्रति भी आपका नजरिया और केंद्रित हो जाएगा। क्या करना चाहिए इस समय में? घर परिवार में सुख रहेगा तो सब कुछ अच्छा लगेगा, काम में भी मन लगेगा और काम में सफलता भी मिलेगी। एक चीज से दूसरी चीज इतनी सुंदर जुड़ी हुई है जिसका पूरा फायदा उठाया जा सकता है। क्या ना करें इस समय में? किसी भी तरह की घबराहट के चलते कोई रिस्क बिल्कुल ना ले। ये सच्चाई है कि तकदीर की भूमिका अच्छी है, लेकिन व्यर्थ में तकदीर को आजमाने की कोशिश इस समय बिल्कुल ना करें। मकर राशि वालों के लिए धन लाभ सुनिश्चित है और आपकी बचत भी बढ़ती चली जा रही है, लेकिन आपके रोजमर्रा के खर्चे भी कुछ बेकाबू से हो रहे हैं जो ठीक नहीं है। ऐसा करते हुए आप लोगों को भी नाराज कर रहे हैं। क्या करना चाहिए इस समय में? कभी-कभी शुभ खर्चे भी तकलीफ देते हैं, खासकर तब जब हालात आपके खिलाफ हो जाएं। इस रोजमर्रा की छोटी-छोटी बातों की ओर भी ध्यान देने की जरूरत है। क्या ना करें इस समय में? घर परिवार में रिश्तों के सुकून को किसी भी तरह से कम ना करें, कारण कोई भी क्यों ना हो, लेकिन अपनों को नाराज बिल्कुल ना करें। इस समय दूरियां बढ़ा लेना ठीक नहीं।
तो कुंभ और मीन राशि, बात हो रही है अट्ठाईस दिसंबर दिन बुधवार की, और यह दिन कैसा है आपके लिए ये हम आपको बताएंगे आपके राशिफल में, और उसके बाद देंगे कुछ अचूक नुस्खे, कुछ अचूक टिप्स।
कुंभ राशि वालों के लिए मेहनत करने का समय और अपनी मेहनत को और केंद्रित करना होगा। अच्छा सोचेंगे तो अच्छाई आपको जरूर मिलेगी। कामकाज के प्रति आपका समर्पण सराहनीय है। क्या करना चाहिए इस समय में? लोगों से उतनी ही मदद लें जितनी जरूरी है। अपनी उम्मीदों को भी थोड़ा सा थाम लें। उतना पैसा भी काफी है जो आपकी जरूरतों को पूरा करता चला जाए। क्या ना करें इस समय में? लोगों को नाराज करके आप अपने पैसे को खतरे में बिल्कुल ना डालें। वैसे भी किसी भी तरह का रिस्क बिल्कुल ना लें। मन में थोड़ी सी शांति बनाए रखना इस समय बहुत जरूरी है। मीन राशि वालों का नुकसान बढ़ता चला जा रहा है, इसलिए बचकर चलना होगा। खासकर लोगों पर इतना आश्रित ना हो जाएं कि वो आपके फैसले करने शुरू कर दें, क्योंकि लोगों की क्रिया और प्रतिक्रिया में बहुत उतार चढ़ाव हो सकता है। क्या करना चाहिए इस समय में? अपनी अच्छाई फिर भी बनाए रखनी होगी, लेकिन अपनी सूझबूझ को और ज्यादा बढ़ाने की जरूरत भी पड़ेगी। आंख खोलकर चलना और अपने फैसले करना बहुत जरूरी है। क्या ना करें इस समय में? सिर्फ ये ना सोचें कि लोग आपका साथ दे रहे हैं, साथ ही साथ ये भी समझ लें कि वो आपको परखने की भी कोशिश कर रहे हैं। इस बात को लेकर कमियां ना ढूंढें, बल्कि ये समझ लें कि इसमें भी कोई अच्छाई छुपी हुई हो सकती है। इसलिए अपने आसपास के लोगों को गलत ठहराना ठीक नहीं है।
अगर आपके आसपास के लोग आपको परख रहे हैं और ये जानकर आप उनसे दूर हो रहे हैं तो आप गलती कर रहे हैं, क्योंकि वो क्यों ऐसा सोच रहे हैं, इसमें आपका क्या भला छुपा हुआ है, इसे समझिए। यही तो है खेल, सारा positivity का है। तो कोशिश कीजिए कि वर्तमान में जीने की आदत डालिए। इतना भी मत सोचिए भविष्य को लेकर कि अपने आज पर अपने भविष्य का जो बोझ है वो आप लाद दें। और आपके आज को बेहतरीन बनाना हमारी जिम्मेदारी है। हमारे साथ हर रोज रहिए, हम आपको बताएंगे कि जिंदगी को कैसे प्लान करना है, कैसे हर रोज आगे बढ़ना है। अगर कोई सवाल है, कोई मुश्किल है, कोई समस्या है, ईमेल आईडी नोट कीजिए Aapke Taare एट aajtak डॉट कॉम, जिस पर आप सीधे संपर्क कर सकते हैं ज्योतिष गुरु से। हमारा वेबसाइट एड्रेस है W W W dot aajtak dot in slash Taare. तो ये साथ यूं ही चलता रहेगा, आपसे यूं ही मिलते रहेंगे, ज्योतिष गुरु यूं ही आपको गाइड करते रहेंगे Aapke Taare के अगले एपिसोड के साथ भी। फिलहाल आ गया, नमस्कार।
नमस्कार।